Hello friend, welcome back to Aar Fragrances YouTube channel. और आज हम शुरू करने वाले हैं unboxing Aquolina के Pink Sugar Perfume की, जो कि ईडीटी कंसंट्रेशन में अवेलेबल है हंड्रेड एमएल में। और दोस्तों इसके ब्रांड का नाम Aquolina कहीं पर भी मेंशन नहीं है। पूरे बॉक्स को मैंने ध्यान से देख लिया है, बट कहीं पर भी Aquolina नहीं लिखा है। तो आपको जैसा कि पता ही होगा, ये Aquolina के ब्रांड का Pink Sugar Perfume है और काफ़ी ज़्यादा फेमस fragrances है ये वीमेंस के लिए। तो दोस्तों आज unboxing शुरू करने से पहले देख लेते हैं बॉक्स की क्वालिटी। बॉक्स की क्वालिटी ठीक ठाक है, काफ़ी यूनिक पैकेजिंग है इसकी, आप देख सकते हैं। फ्लास्क जैसी इसका जो पैकेजिंग डिज़ाइन है वैसा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब क्यूट सी लग रही है बॉटल देखने में और काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग भी। नीचे से देख लेते हैं एक बार, नीचे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं और इसका बैच कोड भी यहाँ पर प्रिंटेड है, बट ये इजीली हम देख नहीं पा रहे हैं क्योंकि बार कोड के ऊपर ही इन्होंने प्रिंट किया है। और दोस्तों Aquolina brand made in Italy fragrance है। तो जल्दी से अनबॉक्स करके देख लेते हैं कैसी है fragrance, juice quality, build quality, sprayer quality, किस वेदर के लिए अप्रोप्रिएट है, प्राइस रेंज और Projection या longevity, सारी बात करते हैं इस वीडियो में। जल्दी से बॉटल को बाहर निकाल लेते हैं। और दोस्तों सेलोफेन हमने हटा दिया, मैट फिनिश का ये बॉक्स है, ग्लॉसी नहीं है। और बॉटल को भी बाहर निकाल लेते हैं, शायद ये नीचे से ओपन होगी, ऐसे कुछ देख लेते हैं। और दोस्तों ऊपर से हमने इसका कैप हटा दिया ये, और दोस्तों ये बॉटल आ गई है बाहर। काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग बॉटल लग रही है और मुझे ये मिस्ट की याद दिला रहा है, मतलब जो मिस्ट आते हैं ना मार्केट में, जैसे आपने देखे होंगे विक्टोरिया सीक्रेट के मिस्ट आते हैं, तो वैसी क्वालिटी लग रही है बॉटल की जैसे कोई fragrance mist हो। बट दोस्तों ये एक fragrance है प्रॉपर ऑ दी टॉयलेट कंसंट्रेशन में, तो काफ़ी अच्छी fragrance है ये। इसके बारे में अभी आपको बताएंगे। और नीचे से देख लेते हैं एक बार, नीचे देख सकते हैं आप एक स्टिकर लगा ऑ दी टॉयलेट नेचुरल स्प्रे, और इसका बैच कोड भी यहाँ पर मेंशन है zero one zero V R double one three, जो बैच कोड इस पर मेंशन है अगर आप ध्यान से देखेंगे, बट काफ़ी मुश्किल से भी हम इसको देख नहीं पा रहे हैं। और दोस्तों इसकी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी लग रही है मुझे, ठीक ठाक बॉटल है, ज़्यादा हैवी ग्लास की बॉटल नहीं है, अच्छी लग रही है बॉटल, काफ़ी स्लिम है। और इसकी कैप देख लेते हैं कैसी है। दोस्तों प्लास्टिक की कैप है, नॉर्मल क्वालिटी की कैप है, बट काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग लग रही है बॉटल, मतलब इसका जो लुक है वो काफ़ी फेमिनाइन लग रहा है, तो पता ही लग रहा है कि ये वीमेंस के लिए fragrance है। तो कैप ठीक ठाक है, प्लास्टिक की कैप है। एटोमाइज़र आप देख सकते हैं डार्क पिंक कलर का, ये काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग लग रहा है देखने में। स्प्रेयर क्वालिटी पे अब देख लेते हैं हम।
स्प्रेयर क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। आप देख रहे हैं प्रॉपर मिस्ट निकल रही है, वाइट मिस्ट निकल रही है, लेकिन जूस क्वांटिटी थोड़ी सी कम निकल रही है। तो इस fragrance को अगर आप वेयर कर रहे हैं तो कम से कम 10 से 12 स्प्रे तो मिनिमम है इस fragrance को लगाने के लिए। काफ़ी अच्छी fragrance क्वालिटी को मैं स्निफ कर पा रहा हूँ। और दोस्तों सबसे ज़्यादा मैं इसके अंदर sweet notes को फील कर पा रहा हूँ। और इस fragrance को स्निफ करने के बाद मुझे एक मिडल ईस्टर्न हाउस की एक fragrance याद आ रही है, लताफ़ा की नेबराज, उससे कई ज़्यादा सिमिलर लग रही है मुझे ये। और जो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट नोट्स मैं इसके अंदर फील कर पा रहा हूँ वो है caramel की नोट, और साथ ही साथ वो Cotton Candy, आपको पता ही होगा Cotton Candy वही बुढ़िया के बाल बचपन में आपने काफ़ी खाए उसे, तो वो वाली नोट भी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। तो Cotton Candy, caramel, vanilla, ऐसी बहुत सारी नोट्स को मैं इसके अंदर फील कर पा रहा हूँ। और ये सभी नोट्स gourmand fragrance है, मतलब ये gourmand fragrance है जिसको खा जाने का मन करता है ऐसी fragrance, और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग भी लग रही है। तो दोस्तों अगर आपने इस fragrance को ट्राई नहीं किया तो बिल्कुल ट्राई कीजिए। बात करेंगे अब इसकी fragrance की परफॉर्मेंस की, तो इसके Projection से आज की बात करें तो 2 से 3 घंटों का Projection से आज आपको इसके अंदर मिल जाता है। और बात करें longevity की तो कम से कम 6 से 7 घंटे इजीली लास्टिंग मिलेगी आपको इस fragrance की, आपकी स्किन पर भी और आपके कपड़ों पर भी। और बात करें दोस्तों ये किस वेदर के लिए अप्रोप्रिएट है, तो आप इस fragrance को फॉल एंड विंटर में यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आपको पता लग रहा है इसमें caramel, vanilla, cotton candy और ऐसी नोट्स हैं, तो ये फॉल एंड विंटर के लिए अप्रोप्रिएट है। स्प्रिंग और समर में आप इस fragrance को यूज़ नहीं कर सकते, थोड़ा सा ओवर पावरिंग या ऑफेंसिव लग सकता है किसी को। तो दोस्तों आप इसे फॉल एंड विंटर में बिल्कुल यूज़ करें, ख़ास तौर पर गर्ल्स के लिए। ये एक फेमिनाइन fragrance है फॉर गर्ल्स। हालांकि लताफ़ा का प्राइड नेबराज भी इससे कई काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, तो वो यूनिसेक्स fragrance है, सभी लोग लगा लेते हैं। और पर्सनली मैं बताऊं तो मैं भी इस fragrance को वियर कर सकता हूं, तो ऐसा कुछ है नहीं कि बहुत ही ज़्यादा फेमिनाइन है, मेंस भी इसको यूज़ कर सकते हैं, बट जो रिकमेंड किया गया है वो फेमिनाइन ही है कि विमेंस के लिए ये fragrance है। और दोस्तों बात करें ये इसके बजट की, तो अंडर 2500 ये fragrance आपको मिल जाएगी 100 एम एल में EDT concentration में। और दोस्तों अगर आपको इसका डीकेंट भी ट्राई करना है तो इसका डीकेंट भी हमारे पास अवेलेबल है। आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं Aar Fragrances dot com, और वहाँ पर इसका डीकेंट और रिटेल पे दोनों अवेलेबल है, आप वहाँ पर ऑर्डर कर सकते हैं। और दोस्तों बात करें ये ओकेज़न की, तो आप इसे अपनी पार्टीज़ में बिल्कुल वेयर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा fragrance है और आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी आज की unboxing video Aquolina Pink Sugar Perfume की। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।